हेलो दोस्तो आपका स्वागत है हमारे चैनल में आज एक बार फिर एक नया सैटप लेके जिसको हम बोल सकते हैं मीनी मॉल तो चलिए शुरू करते हैं स्टार्टिंग से स्टार्टिंग में आप थोड़ा बहुत इस तरह से सॉक्स वगरा के लिए हैंगर लगा सकते हैं शॉप आपकी उसमें दिखेगी ठीक है आगे बढ़ते हैं हम इस तरह से आप ग्रास का यूज करते हुए और पीछे चैनल इस तरह से लग जाएगी जिसमें इस तरह से हूक आता है इसको लगाते हुए ही ज्यादा कॉसली नी आएगा आप पूछ सकते हैं कितने का आपको अवैलेबल करवा देंगे जैसे सबसे स्टार्टिंग में आपने M साइज लगा दिया उसके नीचे आपने 28 साइस की जीन्स लगा दी उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं उसके बाद L साइज आ गया इल साइज के इस तरह से शर्ट आ गया और नीचे 30 की जीन्स आ गए इस इस तरह से आगे बढ़ते हो एक्सेल डबल एक्सेल ट्रिपल एक्सेल 30 32 34 36 इस तरह से आपका पूरा सैट अप इसमें हो जाएगा उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं आपने थोड़ा बहुत अपर वगिरा आप रखते हो स्पोर्ट का तो वह लगा सकते हैं डैनिम जैकेट व इसमर आएगा अपना हैसाब से पसंद करेगा और निकाल के देखेगा जैसे उसको कोई भी चीज ट्राय करनी है तो आप इस तरह से एक सेंटर टेबल बनवा सकते हैं छुटी सी जिसके उपर वह रख सकता है आप उसको फोल्ड करने के लिए भी यूज कर सकते हैं वापस सांग दीजे सिंपल यह काम आपका हो गया उसके बाद यह हमने बात करी यहां पर पूरा डिस्प्ले बना दिया इसके उपर आप देख सकते हैं अगर आपका फुटवेर का भी काम है तो आप इस तरह से ग्लास के शेल्फ या कुछ भी फरनीचर से बनवाके बॉक्से वग लगे करना दिया जिसमें आपको सेल वाला डाइटम अपना लगा सकते हैं जैसे जीन की सेल लगा सकते हैं शट अगर अगर two and at लिजे सेल वाल हटा दीजे इस हिसाब से सीजनल के साफ से सेंटर में काम करेगा इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं शूस का सेक्षन हमारा यह फ्रंट वॉल पर हो गया फ्रंट वॉल का इस तरह से सैट अप आप देख लिजे अच्छा जैसा आपको लगे करवा सकते हैं इस सेट अप करने के लिए आपको इस तरह से प्लेट वागे लगेगी जो आपको अविलिबल हो जाएगी अपने पास यह आप लेने के लिए वाट्स अप कर सकते हैं अपने को यह आपका पूरा सेट अप हो गया नीचे थोड़ा बहुत स्लीपर्स का या शूस का स्टॉक बैटके इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे अपना स्लीपर्स का स्टॉक आ गया स्लीपर्स को हैं करने के लिए इस तरह से सिंपल यह रोट्स वगरा आएगी जिसमें आप हैंगर के थूरू लगा सकते हैं इस तरह से आपका स्लीपर का स्टॉक आ जाएगा पूरा एक वाल और आगे बढ़ेंगे हम एक आपका ग्लास आ जाएगा जिसमें कोई भी पहन के देख सकता है और यह अपना स्टैंड आई गया इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं अगर आप फुट्वेर तो रखी रहे हैं अगर आप अंडर्वेर गार्मेंट्स वगरा रखते हैं रेक्स अगर एक्स्ट्रा है तो वह आ गए रुमाल आ गए इस तरह से सारे आइटम आप रख सकते हैं अब जैसे आपने लेफ साइड में उपर किया था शूज के लिए इसी तरह से आप राइट साइड में उपर शूज के लिए स्टॉक बना सकते हैं इसके बाद हमारा सेक्शन आजाता है टी-शिर्ट का सक्शन के लिए आप इस तरह से इसमें अलग से लगा सकते हैं जैसे इस तरम आपको चैनल लगेगी ग्राज के उपर लगा दिया और इसको एजस्टेबल भी रहेगा उपर नीचे भी आप कर सकते हैं उसके बाद आपका इस फ्रेंट ग्लास आ इसमें आप कुछ भी हैंक कर सकते हैं और यहां पे सबसे स्टार्टिंग में आपके भगवान की फोटो आई जाएगी ओम सायराम तो इस तरह से आप यह व्यू देख सकते हैं सेंटर में आप अपनी चेर लगा सकते हैं इस व्यू को आप देख लिजे काफी अच्छा लुक मेरे साब से आया है जिसमें आपको अच्छी फुल स्पेस मिल गई साइज इसका केवल 10 फिट बाई 20 फिट है और उसके बावजूद आप देख सकते हैं कितना बड़िया सेट अप यह बन गया है तो इस तरह से एक बार आप व्यू देख लिजे उमिद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए ताकि मैं इस तरह से नएने सेट अपस आपके सामने लेके आता रहूँ थैंक्यू सो मच